Hello friends, this is Shraddha and I welcome you all on my YouTube channel. And मेरे पास आप लोगों को देने के लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है जो है हमारी KVS से रिलेटेड। KVS की जो वैकेंसीज़ हैं वो अब देखने के लिए मिलेंगी। बहुत टाइम से वेट कर रहे थे सभी लोग इस वैकेंसीज़ का, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट वैकेंसीज़ होती हैं। मतलब एक तरह से समझ लीजिए कि सबसे अच्छी जॉब्स मानी जाती हैं ये केंद्रीय विद्यालय की जो जॉब्स होती हैं। सो, मुझे नहीं लगता कि किसी को भी अपॉर्चुनिटी मिस करनी चाहिए, क्योंकि हमारा जो मतलब एग्ज़ाम में भी इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं ये लोग। रजिस्ट्रेशन के बाद जो है चार से मतलब मैक्सिमम फोर मंथ्स ही ये लोग लेते हैं एग्ज़ाम कंडक्ट कराने के लिए। सो, ऐसे बहुत लंबा प्रोसीजर भी नहीं है कि आपको सालों साल वेट करना पड़ रहा है अदर वैकेंसीज़ की तरह। सो, सभी को अपनी जो तैयारी है वो अच्छे से स्टार्ट कर देनी चाहिए। एंड uh, अभी बहुत लोगों के दिमाग में कन्फ्यूज़न है कि ये uh, जो न्यूज़ है फेक है या रियल है। तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि जो ये न्यूज़ है वो जो uh, अभी ना ये uh, एक दिल्ली का जो न्यूज़पेपर है वहाँ से लीक हुई है। तो अभी ये ऑफिशियल तो नहीं आई है, ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं आई है। जो हमारी KVS की ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पे मेंशन है W W dot K V S Sangathan dot N I C dot in. तो अभी हमारा देखो इसमें डेट्स लिखी हुई है हमारी कि पाँच तारीख से छब्बीस तारीख तक फॉर्म रजिस्ट्रे सबमिशन होगा, फॉर्म रजिस्ट्रेशन होंगे, एप्लीकेशन होंगी। तो जो प्रोबेबली है कि मतलब प्रोबेबिलिटी है कि जो ये न्यूज़ है कि वो बिल्कुल रियल ही आप इसको समझ के चलिए, क्योंकि एक दो दिन में मुझे लगता है कि ये न्यूज़ में न्यूज़पेपर में प्रिंट हो ही जाएगी। ये जो है कि ये साप्ताहिक न्यूज़पेपर है, वीकली न्यूज़पेपर जो आता है, लाइक चिंगारी वगैरह की तरह ही एक न्यूज़पेपर है। तो इसमें जो है ये न्यूज़ आ जाएगी आपकी तीन से नौ दिसंबर के बीच में, और मुझे लगता है कि उससे पहले ही आ जाएगी, because इसमें हमारे जो डेट है, स्टार्टिंग डेट है वो फाइव है और जो लास्ट डेट इसमें दी हुई है वो छब्बीस दिसंबर दी हुई है। तो आप सभी के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप इसको अच्छे से तैयारी करें। अब इसमें हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी। देखो गाइस, इसमें वैकेंसीज जो हैं काफ़ी आने वाली हैं, क्योंकि इतनी वैकेंसीज़ KVS में आ, मिलती नहीं है जल्दी से देखने के लिए। बट या तो आप इलेक्शन की वजह से बोल लीजिए या फिर बहुत दिन से बहुत टाइम से वैकेंसीज इसमें आई नहीं है उस वजह से बोल लीजिए। यहाँ पर देखिए प्राइमरी की ही वैकेंसी जो है वो टोटल वैकेंसीज़ हैं छः हज़ार चार सौ चौदह। अब वो कैटेगरी वाइज हैं, जैसे कि हमारा जनरल की अगर हम देखते हैं तो छब्बीस सौ के लगभग हैं, ओबीसी अगर देखते हैं तो अट्ठारह सौ साढ़े सत्रह सौ के लगभग वैकेंसीज़ हैं, एससी की हमारी नाइन सिक्सटी टू है, एसटी की भी हमारी ये हैं, और मतलब कैटेगरी वाइज ये डिवीज़न है वैकेंसीज़ का। अब देखिए हमारा जो मोड है एग्ज़ाम का वो क्या है, हमारा सीबीटी है, कंप्यूटर बेस्ड हमारा जो टेस्ट है वो होना है। तो मतलब अब तो धीरे धीरे करके सभी एग्ज़ाम्स ऑनलाइन ही होते जा रहे हैं, तो ये भी कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा। पर क्योंकि ये फर्स्ट टाइम कंप्यूटर बेस्ड हो रहा है, वैसे तो नॉर्मली KVS में दो या तीन महीने का ही टाइम देते हैं फॉर्म फिलिंग के बाद एग्ज़ाम कंडक्ट कराने में, बट वैकेंसीज इतनी सारी हैं तो सेंटर्स अरेंज करवाने में और ऑनलाइन हो रहा है फर्स्ट टाइम तो थोड़ा इनको टाइम लगेगा। तो चार से छः महीने का टाइम आप मान ही लीजिए कि इसको, मतलब मान लीजिए कि मई या जून में आपका जो पेपर है वो कंडक्ट करा ही देगी ये। पर हम आ, मतलब चार महीने का अगर टाइम मान के चलें तो हम मई को मान के चलते हैं कि मई में जो हमारा एग्ज़ाम है वो हो जाएगा। तो अगर अब हम अभी से तैयारी करनी स्टार्ट करते हैं तो मतलब हो सकता है कि हमारी अच्छे से तैयारी हो जाए, बट हमें अब इस टाइम पर टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। अब देखो इसमें जो वैकेंसीज़ हैं वो काफ़ी वैकेंसीज़ हैं, इसमें मैं आगे आगे भी आप लोगों को दिखाऊंगी जो कैटेगरी वाइज डिवीज़न है वैकेंसीज़ का वो इसमें मेंशन किया हुआ है। तो ये न्यूज़ आप फेक नहीं समझिए, ये बिल्कुल ऐसे रियल की तरह इसको मान के चलिए। न्यूज़पेपर में एक दो दिन में मुझे लगता है ये आई जाएगी और ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोगों को देखने के लिए मिल ही जाएगी पाँच से, क्योंकि पाँच तो अब आने ही वाली है, तो ज़्यादा वेट करने का भी इसमें मतलब यह है नहीं कि हमें बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ेगा। अब देखो इसमें थोड़ी थोड़ी चीज़ें हैं वो पढ़ लेते हैं। देखो जैसे ये है important, B Ed candidates can apply and go through the selection process, but their inclusion in the panel based on the merit will be subject to the outcome of the of the S L P in the honourable Supreme Court. देखो अब इसमें क्वेश्चन ये उठता है कि जो बीएड वाले हैं वो इसमें अप्लाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, पर जो अभी तक है KVS में प्राइमरी की वैकेंसीज़ के लिए बीएड वालों को मतलब अप्लाई करने दिया जाता है। पर क्या है कि अभी सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन गई हुई है कि वही कि बीएड वाले मतलब बैठ सकते हैं इसमें या नहीं बैठ सकते, तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर तक वेट करेंगे या फिर अगर कोई ऑर्डर नहीं आता है तो जहाँ तक है कि ये KVS वाले हमेशा ही अलाउ करते हैं बीएड कैंडिडेट्स को प्राइमरी में, तो इस बार भी अलाउ करेंगे। बट अगर सुप्रीम कोर्ट का बीच में कोई ऑर्डर आ जाता है तो वो बात अलग है, वरना बीएड कैंडिडेट्स जो है वो अप्लाई कर ही सकते हैं। ठीक, तो रही बात ये, और बाकी इसमें एलिजिबिलिटीज़ वगैरह पूरा क्राइटेरिया पूरा पैटर्न जो है, पैटर्न मुझे लगता है इस बार चेंज होने के पूरे पूरे चांसेस हैं, क्योंकि last time two thousand seventeen में हमारा पैटर्न चेंज हुआ था, तो उसके बाद मुझे लगता है कि इस बार पैटर्न चेंज चेंज होगा ही होगा। तो ज़्यादा वेट तो करना नहीं है, फाइव को हमारा पूरा पता चल जाएगा कि हमारा पैटर्न जो है वो क्या होने वाला है एग्ज़ाम का। पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तब तक आप लोग देखने शुरू कर दीजिए कि किस तरीके का एग्ज़ाम आता है, क्योंकि उसके बिना कोई भी एग्ज़ाम हम दे, देते हैं तो मुझे लगता है कि हमारी तैयारी पूरी तरीके से नहीं हो पाती क्योंकि प्रीवियस ईयर जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। एंड पेडागॉजी तो मुझे लगता है हर एग्ज़ाम में teaching एग्ज़ाम में पूछी जाती है तो उसमें तो कोई चेंज होने वाला नहीं है तो तब तक हम क्या करते हैं पेडागॉजी की प्रैक्टिस जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। अब कुछ और थोड़ी सी बात कर लेते हैं, जैसे जनरल हिंदी हो गई, हिंदी में वो क्या पैटर्न चेंज भी करेगा तो क्या चेंज कर देगा? ज़्यादा से ज़्यादा क्या व्याकरण तो हर उसमें ही आती है। तो क्या होगा? व्याकरण तो हमारी हिंदी में होगी, वैसे इंग्लिश में इंग्लिश में हमारी जनरल इंग्लिश तो हर उसमें ही आएगी। तो मुझे लगता है कि प्राइमरी के लिए अगर हम बात करें तो टेन नंबर में अगर हिंदी आती है तो उसमें व्याकरण तो हमारी वही संधि, सर्वनाम, संज्ञा, ये सारी चीज़ें पढ़नी ही पढ़नी है। वैसे अगर हम इंग्लिश की बात करें तो हमारी जो है वो जनरल इंग्लिश हर उस एग्ज़ाम में आती है। तो teaching इसमें भी हमारी जनरल इंग्लिश तो आएगी आएगी। तो वो हम तब तक कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमारी जो पैडागॉजी है अभी तक जो पैटर्न चल रहा था मैं उसकी बात करूँ तो हमारी आती थी पैडागॉजी आती थी, जनरल इंग्लिश होती थी, जनरल मतलब हिंदी होती थी और जीए या जीएस बोल लीजिए इसको मतलब करंट अफेयर्स बोल लीजिए, सीए बोल लीजिए इसको। तो जनरल साइंस, जनरल अफेयर्स या फिर करंट अफेयर्स, ये सारी चीज़ें हमारी आती आती हैं। और पैडागॉजी तो देखिए कहीं गई नहीं है, ट्वेंटी मार्क्स में ये तो आनी ही आनी है। पैडागॉजी के तो वो सेम टॉपिक्स ही वही होते हैं और हर teaching एग्जाम में पैडागॉजी तो हमारी आती आती है। तो रही बात ये, और अब और छोटी छोटी बातें कर लेते हैं। तो तब तक हम मतलब जब तक कुछ ऑफिशियल नहीं आ जाता, ये हमारी वेबसाइट है, इस पर ऑफिशियल हमें देखने के लिए मिलेगा। जैसे ही ऑफिशियल आता है मैं आपको तभी अपडेट कर दूँगी। और उसके बाद तब तक हम क्या करते हैं, पैडागोजी या फिर जनरल इंग्लिश, व्याकरण, ये सारी चीज़ें कर आ, मतलब कवर करने की कोशिश कर सकते हैं। एटलीस्ट और कुछ नहीं तो फाइव तक हम अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख सकते हैं। उससे हमें थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि हमारा जो एग्ज़ाम है वो क्या आता है, एग्ज़ाम का लेवल क्या होता है। देखिए केंद्र विद्यालय के एग्ज़ाम है तो ईजी तो होगा नहीं लेवल, ऑफकोर्स अच्छा खासा लेवल आता है, तो उसी अकॉर्डिंग हमें अपनी जो तैयारी है वो करनी चाहिए। अब इसमें देखो, the number of vacancies advertise is tentative and may vary. मतलब जो वैकेंसीज हैं वो देखो इन लोगों ने मेंशन भी कर दिए हैं, पर क्या होता है कि कई बार वैकेंसीज वेरी भी हो जाती हैं, डिक्रीज और इंक्रीज वो मेरिट बेस्ड पे मतलब हो जाती हैं और बहुत बार इधर उधर एक दो वैकेंसी मतलब ऊपर नीचे हो जाती है। अब रिजर्वेशन दिया गया है एस सी ओ बी सी अपनी कैटेगरी वाइज गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग इसमें रिजर्वेशन भी दिया जाता है और एज रिलैक्सेशन भी दिया जाता है कैटेगरी वाइज, और फीमेल्स को भी शायद थोड़ा बहुत इसमें एज रिलैक्सेशन होता है। तो इसमें बस ये इतनी बात है और कुछ ऐसा है नहीं है। देखो इसमें लिखा हुआ है कि जो सेंटर्स हैं, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं, स्कीम है, सिलेबस एग्ज़ाम का, मोड ऑफ सिलेक्शन, ये सारी टोटल जितनी भी चीज़ें हैं वो वेबसाइट है इनकी official W W dot K V S Sangathan dot N I C dot in, तो इस पर हमारा पूरा अवेलेबल हो जाएगा। अब ये बात हो गई हमारी यहाँ तक।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट भी इसमें थोड़ी सी कैटेगरी वाइज डिवीज़न है वैकेंसीज़ का। तो इनको भी एक बार थोड़ा देख लेते हैं, जैसे कि इसमें ये अलग अलग वैकेंसीज़ हैं, जैसे ये असिस्टेंट कमिश्नर की हो गई, जनरल वालों के लिए इतनी वैकेंसीज़ हैं। इनके जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हैं अलग अलग पोस्ट के लिए वो अलग अलग होते हैं। तो वो हमारा पूरा जो है वो पता चल जाएगा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे, जैसे कि इन्होंने दे भी रखा है कि ऑफिशियल वेबसाइट पे हमारी पूरी इन्फॉर्मेशन, पूरा क्राइटेरिया जो है वो आ जाएगा। अब मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ, जैसे कि असिस्टेंट कमिश्नर की है, ये देखो हमारी जनरल में हमारी दी हुई है ट्वेंटी एट वैकेंसीज़ हैं, ओबीसी में हमारी फोर्टीन है। तो ऐसे ऐसे करके कैटेगरी वाइज डिवीज़न है। प्रिंसिपल के लिए आ, मतलब इन सब के लिए अलग अलग क्राइटेरिया होगा, वो जब हमारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा उसमें कंप्लीट आ जाएगा। तो जैसे ये वाइस प्रिंसिपल के लिए इतनी वैकेंसीज हो गई, प्रिंसिपल के लिए इतनी हो गई, तो ये जनरल की हो गई, ओबीसी की, तो कैटेगरी वाइज डिवीज़न है और काफ़ी बड़ी वैकेंसीज हैं, इतनी हमेशा कभी मतलब आज तक कभी एक साथ देखने के लिए नहीं मिली है KVS में, तो ये बहुत बड़ी बात है। अब देखो यहाँ पीजीटी के लिए भी हैं, अलग अलग सब्जेक्ट वाइज हमारी कैटेगरीज दी हुई हैं और ये काफ़ी वैकेंसीज हैं, इतनी कभी नहीं आती, ऐसी दो चार दो चार ऐसे ऐसे करके निकलती हैं बीच बीच में। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है जी उन बच्चों के लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छी है जो मतलब बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं किसी अच्छी वैकेंसी का और वो उन्हें नहीं मिल रही। जैसे टीजीटी के लिए भी देखो हिंदी इंग्लिश मतलब सब्जेक्ट वाइज काफ़ी वैकेंसीज देखने के लिए हैं। जैसे पीजीटी की अगर बात करें हम तो टोटल फाइव नाइन्टी फोर हैं। इसमें अगर बात करते हैं टीजीटी के लिए तो टोटल थर्टीन हंड्रेड फाइव है। ऐसे ही अलग अलग वैकेंसीज लाइब्रेरियन के लिए हो गई, प्राइमरी टीचर म्यूज़िक के लिए हो गई, फाइनेंस ऑफिशियल एंड ये इधर अगर हम बात करें तो असिस्टेंट इंजीनियर, तो ये अलग अलग पोस्ट के अकॉर्डिंग अलग अलग वैकेंसीज हमारी निकली हुई हैं। अब ये हमारा ये हो गया है कि फाइव से स्टार्ट होके ट्वेंटी सिक्स तक हमारा लास्ट है। तो बस एक ये छोटी सी न्यूज़ थी आप लोगों को देनी थी। ये हमारा न्यूज़पेपर की हेडलाइंस है, ये उसमें न्यूज़पेपर की एक न्यूज़ है वो लीक हुई है। तो बस ये इतनी सी बात है, फाइव तक हमें वेट करना है। देखो ये यहाँ पे लिखी हुई है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ थ्री से नाइन दिसंबर, तो ये जो थ्री से नाइन दिसंबर के बीच में जो है न्यूज़पेपर में आ ही आ जाएगी। और मुझे लगता है थ्री थ्री या फोर को ज़रूर प्रिंट आउट हो जाएगी ऑफिशियल, क्योंकि जो हमारा डेट फॉर्म है वो फाइव से हमारा ट्वेंटी सिक्स तक है। तो फाइव को अगर हम अप्लाई करने स्टार्ट हो जाते हैं फॉर्म, तो ये थ्री से नाइन दिसंबर, मतलब ये मैंने बोला था ना वीकली न्यूज़पेपर है, तो जब हमारा ये वीकली न्यूज़पेपर है तो इसमें हमारा आ ही जाएगा थ्री थ्री फोर फाइव इनमें हमारा न्यूज़पेपर में निकल ही निकल जाएगी। ठीक है, तो क्योंकि फाइव से ट्वेंटी सिक्स तक के बीच में रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने हैं, तो फाइव से स्टार्ट होने हैं तो मान लीजिए कि फोर या फाइव को भी मान लीजिए कि न्यूज़पेपर में पक्का आ ही जाएगा। तो ये न्यूज़ फेक नहीं है, ये ऐसी लीक कर दी है किसी ने वहाँ से, मतलब कोई लोकल रीडर वगैरह होंगे पब्लिशर के, तो उन्होंने ये निकाल के डाल दिया है। बट कुल मिला के बात यह है कि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है सभी के लिए प्रिपरेशन करने के लिए।
सो, अब यूट्यूब पे आप बने रहिए, आपको मतलब इससे रिलेटेड सारे आपको पेडागॉजी और इंग्लिश वगैरह सारी क्लासेस आपको प्रोवाइड की जाएंगी। सो, बस इतनी सी इन्फॉर्मेशन थी। Thank you. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. And preparation, जैसा कि मैंने अभी कहा कि पैटर्न अगर चेंज होता भी है तो कुछ चीज़ें हैं जो बिल्कुल चेंज नहीं होती हैं, जैसे पेडागॉजी है वो तो आनी ही आनी है। तो आप इसको जो है अपना आ, मतलब मान के, ये मान के चलिए कि हमें मतलब उस एक सीट के लिए पूरा प्रिपरेशन करनी ही करनी है। अगर ऐसे मान के प्रिपेयर करेंगे तो सिलेक्शन होगा, क्यों नहीं होगा। सो, बस इतनी सी बात थी ये। Thank you for watching.